What is up guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Capacitor यानी संधारित्र के बारे में। Capacitor क्या होता है, कैसे इसका वर्क किया जाता है और इसका इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, जानेंगे आज के इस वीडियो में। मेरा नाम है सौरभ कुमार, चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। दोस्तों, Capacitor एक ऐसा कंपोनेंट है जो इलेक्ट्रिसिटी को कुछ समय तक इलेक्ट्रिक फील्ड के रूप में स्टोर कर सकता है। मतलब अगर हम Capacitor को किसी बैटरी से चार्ज कर दें तो कुछ समय तक उस Capacitor की वैल्यू के अकॉर्डिंग उसमें वोल्टेज प्रेजेंट रहेगा। अगर हम कोई लोड लगाते हैं तो वह कुछ ही समय तक वर्क करेगा, फिर Capacitor डिस्चार्ज हो जाएगा। यह पैसिव इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जिसमें दो टर्मिनल्स होते हैं। आप इसके नेगेटिव साइड को इस पर बने एरो से पहचान सकते हैं, या इसके सिंबल्स हैं। Capacitor के इफेक्ट को कैपेसिटेंस कहते हैं। दोस्तों, Capacitor में अधिकांशतः दो इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स मेटालिक प्लेट के रूप में होते हैं और इनके बीच में डाइइलेक्ट्रिक मीडियम होता है। डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का काम Capacitor चार्ज के कैपेसिटी को इंक्रीज करना होता है। इनके लिए commonly glass, ceramic, paper film, plastic, mica, air और ऑक्साइड लेयर का इस्तेमाल किया जाता है। जब भी हम Capacitor के सिरे पर बैटरी जोड़ते हैं तब Capacitor के दोनों टर्मिनल्स पर इलेक्ट्रॉन बैलेंस होती है और डाइइलेक्ट्रिक मीडियम एक इलेक्ट्रिक फील्ड बनाती है जो एक टर्मिनल से नेट पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट करके सेकेंड पोल पर नेट पॉजिटिव यानी निगेटिव चार्ज पहुंचाती है। यानी इनके बीच फिजिकली किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होता है। दोस्तों, यह बात हो गया कि Capacitor काम कैसे करता है। अब बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है। Capacitor का इस्तेमाल कई प्रकार के एप्लीकेशन में किया जाता है। हम इसका यूज़ डीसी करंट को प्योरीफाई करने के लिए करते हैं। ब्रिज रेक्टिफायर में विशेषतर इसका इस्तेमाल करते हैं। ऑसिलेटर्स में इसका यूज़ होता है और वेरिएबल Capacitor का यूज़ हम रेडियो में फ्रीक्वेंसी ट्यूनिंग के लिए करते हैं। इसका इस्तेमाल बड़े स्तरों पर भी किया जाता है। जैसे हमारे घरों के पंखों में Capacitor का यूज़ होता है, उसे कंडेंसर या कंडेंसेटर बोलते हैं। मोटरों में भी इसका यूज़ होता है और पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर पर इसका यूज़ पावर फैक्टर करेक्शन के लिए किया जाता है। दोस्तों, Capacitor पोलराइज और नॉन पोलराइज टाइप्स के होते हैं। पोलराइज Capacitor का यूज़ डीसी में होता है और नॉन पोलराइज Capacitor का यूज़ एसी और डीसी दोनों में किया जाता है। पोलराइज के ऊपर में पॉजिटिव और निगेटिव प्रिंटेड होते हैं, जिस कारण से हम उसका इस्तेमाल सिर्फ डीसी में करते हैं, पर नॉन पोलराइज में हम किसी भी तरह पॉजिटिव या निगेटिव लगा सकते हैं। कैपेसिटर्स को हम फैराड में मापते हैं। मुख्यतः इसकी counting milli farad, micro farad, nano farad और पिको फैराड में की जाती है। कैपेसिटेंस की वैल्यू और को सी से डिनोट करते हैं और यह इसके सिंबल्स हैं जिनका इस्तेमाल हम सर्किट्स में करते हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कैपेसिटर्स की वैल्यू निकालने या कैपेसिटेंस कैलकुलेशन की बात हम कमिंग videos में करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए and share it with your friends and family. कोई डाउट या कोई सजेशन देना चाहते हैं तो feel free to use comment box, या नहीं तो आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, link in the description box.
ऐसे ही Electro Points या फिर साइंस की अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Quantum Duniya को एंड प्रेस कर लो बेल आइकन को। Meet you guys in next video, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।